और बव्य बनाएं और उस दिन 22 तारीको अतुल शर्मा ने कहा कि 500 वर्ष के लंबे संगर्ष के बाद ये दिन आया है और हर वारतवासी को इस दिन को उत्सव की तरह मनाना चाहिए उन्होंने कहा कि जम्मु कश्मीर ब्रामन सवा द्वारा इस उत्सव को भवे बनाने के लिए केई कारेकरम किये जाएंगे और बड़े LED स्क्रीन लगाकर अयोध्या में श्रीराम मंदिर में भगवान राम लल्ला के प्रान प्रतिश्चा समारो का सीधा परसारन दिखाया जाएगा अतुल शर्मा ने जम्मु वासियों से इस उत्सव को और भवे बनाने के लिए पंडित प्रेमनात डोगरा चोक में आयोजित होने वाले कारेकरम में बढचर कर शामिल होने की भी अपील की हमारा हनुमान चालिसा का पार्ट का समापती होगी उसके बाद वहां पे महूरत का समय भी है महूरत के बाद हम सारे एक विशाल एलिडी दस फुट की यहां पे चोंक पे हमने जीमसी से भी प्रमिशन ले रखी है प्रशासन से भी और उसके बाद बड़ी विशाल एलिडी पे हम लोग दर्शन करवाने का माध्यम बनेंगे और उसके बाद जो माननी है प्रदान मंत्री का जो बाशन होगा संबोधन होगा उस दिन वो बड़ा इतिहासिक होगा और आपके माध्यम से हम लोग उसी LED पे उसका भी प्रसारन हम लोग करवाएंगे और उसके बाद हमारे सबा के चीफ पैटरन गुरू पदम श्री डॉक्टर विशुमूर्थी शास्त्री जी आधरनी है उनको उनका भी एक संभोधन रहेगा वहाँ पे और उसके बाद हम लोग श्री रामलला की आरती होगी रामगवान की आरती होगी आरती के बाद उसका संपूर्ण करके हम आरे गायोजने